क्रॉप कवर और प्लास्टिक टनल के जरिए खेती, सालाना इनकम करीब 80 लाख। ऑफ सीजन में टमाटर, भिंडी, टिंडे की फसल। shivpuri में एक किसान उन्नत तकनीक को अपनाकर चार से पाँच गुना का मुनाफा कमा रहा है। ये किसान क्रॉप कवर और प्लास्टिक के टनल में ऐसी खेती कर मोटा मुनाफा कमा रहा है जो इस सीजन में इस क्षेत्र में होती ही नहीं है। इसके चलते उसके द्वारा उगाई जा रही सब्जी, टमाटर और कई प्रकार की ऑफ सीजन की फसल कर रहा है। इससे किसान की सालाना इनकम एक करोड़ के लगभग पहुंच रही है। किसान की फसल आज देश के कोने कोने में उसके खेत की सप्लाई की जा रही है। नहीं आती थी खेती किसानी। shivpuri जिले के shivpuri जनपद के तानपुर गांव में रहने वाले 35 साल के रवि रावत ने बताया कि उनके पिता आरएमपी डॉक्टर हैं, जो गांव में ही क्लिनिक संचालित करते हैं। उनके पिता के पास तिरपन बीघा जमीन है। शुरू से ही वह जमीन पिता ने बटाई से दे रखी थी। बटाईदार परंपरागत तरीके से खेती करता था, जिससे मुनाफा कम घाटा ज्यादा होता था। आज से 10 साल पहले उन्होंने अपनी स्नातक की पढ़ाई पूरी कर खेती करने का जिम्मा अपने ऊपर ले लिया था।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रवि रावत है।
अ, रवि रावत जी, ये आपने जो फसल की है काफ़ी अच्छी तरीके से की है, अ, कैसे क्या और कब इसकी शुरुआत की थी?
जी। लगभग दस साल पहले इसकी शुरुआत की मैंने और नई नई उस समय की जो तकनीक चल रही थी, ड्रिप फर्टिगेशन वगैरह, ये तकनीक शुरू हुई ड्रिप की एरिगेशन की, तो उस समय मैंने ड्रिप पर ये खेती शुरुआत की थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब धीरे धीरे हम लोग मल्चिंग पर आए। मल्चिंग के बाद अब जो है क्रॉप कवर और टनल के अंदर हम लोग खेती कर रहे हैं और उम्मीद ये है कि अच्छा मुनाफा इसमें मिलने वाला है।
हम्म।
अभी तक लाभ लिया है निश्चित रूप से।
हम्म।
तो
अच्छा, क्या ये खेती किसानी जो आपने की, कहाँ से सीखी? आपके पिताजी के द्वारा सीखी या कैसे सीखी?
नहीं, पिताजी मेरे यहाँ पर डॉक्टर हैं, आरएमपी डॉक्टर। तो उसके बाद ज़मीन जो है हमारी बटिया से हम करवाते थे और परंपरागत जो खेती कर रहे थे, लेकिन उसके अंदर जो लागत के लगाते थे वो लागत ही निकल के कभी कभी आती थी, कभी कभी तो उसमें भी घाटा हो जाता था।
हम्म। हम्म।
और फिर विचार किया हम लोगों ने, देखकर कई जगह नई टेक्नोलॉजी से खेती हो रही थी, गुजरात वगैरह, महाराष्ट्र वहाँ।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद फिर हम लोगों ने ये देखा और फिर हम लोग भी ड्रिप पर आए और ड्रिप पे आने के बाद ये तार बांस पर हमने टमाटर का शुरुआत की है।
हम्म।
टमाटर के बाद और वेजिटेबल जो है, शिमला है, सादा मिर्ची है, और अब जाकर हम भिंडी, टिंडे, वाटरमेलन और खीरा वगैरह ये सब खेती कर रहे हैं और सभी में काफ़ी प्रॉफिट हो रहा है।
हम्म। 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 अच्छा, जो अन्य प्रदेशों से आपने देखा सीखा, उस वो किस तरीके से, मतलब क्या यूट्यूब के जरिए देखा था?
देखिए, क्या होता है कि कभी-कभी जैसे सीजन चलता है तो सीजन के टाइम तो ये है कि एक आम रेट किसान को मिल पाती है।
हम्म।
उस समय कभी उसको घाटा भी हो जाता है और कभी बराबर रहता है। लेकिन ऑफ सीजन में जो वेजिटेबल आ रही है और कोई भी क्रॉप है तो उस समय अगर आप प्रोडक्शन देते हो तो आपको निश्चित रूप से फ़ायदा मिलने वाला है। तो वो हमने विचार किया।
हम्म।
तो ये क्रॉप कवर और टनल के अंदर अभी जो खेती कर रहे हैं वो एक ऐसा मौसम रहता है, सर्दी अभी हमारे shivpuri में लगभग बारह टेम्परेचर है और बारह टेम्परेचर में हम कोई भी बीज अगर अंकुरण चाहेंगे तो वो नहीं हो पाता, लेकिन टनल के अंदर वही फसल बहुत अच्छी तरीके से जो एक अच्छे मौसम में लगभग 20-25 टेम्परेचर में होती है, वो उसके अंदर अंकुरित हो जाती है। और उस उस समय जो ट्रांसपोर्ट के ज़रिए हम लोग वेजिटेबल मंगाते हैं सब्जियां, वो हम यहीं उपलब्ध करा के देंगे और इसको देश भर में हम लोग ट्रांसपोर्ट करेंगे।
होती है।
देखिए, खेती में टनल का बहुत उपयोग आने वाले टाइम में होने वाला है। इसके बहुत लाभ हैं सभी क्षेत्रों में। इसमें क्या है कि इस समय जो टेम्परेचर हमारे यहाँ पर है, जिसमें हम इस समय शोइंग करने के बाद में उसका अंकुरण नहीं हो पाता, लेकिन यही फ़ायदा अन्य जो किसान दक्षिण भारत में है, चाहे महाराष्ट्र हो चाहे उधर गुजरात में कुछ लोग इसका लाभ ले रहे थे, तो वो उसमें एक विचार किया कि अगर टेम्परेचर को मेंटेन किया जाए तो फसल यहाँ भी उगाई जा सकती है।
हम्म। हम्म।
तो वो टनल जो है, प्लास्टिक लो टनल जिसको बोलते हैं, तो उस टनल के अंदर एक टेम्परेचर मेंटेन रहता है, जिसमें अभी इस समय मान लीजिए रात का टेम्परेचर आठ और छः जा रहा है, तो उस समय निश्चित रूप से फसल को नुकसान होना संभव है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसके लिए अगर टेम्परेचर उसका पंद्रह रखते हैं तो पंद्रह से बीस टेम्परेचर में फसल आपकी काफ़ी सुरक्षित रहेगी।
हम्म।
तो टनल से यही लाभ है कि टनल के अंदर दिन में एक वातावरण उसका ऐसा तैयार हो जाता है, लगभग पच्चीस से बीस टेम्परेचर रहता है, और वो टेम्परेचर में चूँकि हवा पास नहीं होती है तो वो टेम्परेचर लगभग पाँच परसेंट पाँच डिग्री तक डाउन जाएगा।
हम्म।
उसके बाद वो बीस टेम्परेचर आसानी से रहता है उसमें, ये लाभ है।
हम्म।
तो और बाकी उसमें पेस्टिसाइड का बहुत बचत हो जाती है, चूँकि कवर रहता है तो इंसेक्टिसाइड भी हमको ना के बराबर उपयोग में, अगर हम दस स्प्रे लेते हैं तो कहीं ना कहीं वो दो तीन स्प्रे ही पूरी फसल के अंदर होते हैं, वो भी लाभ है। दूसरा, वो प्रोडक्शन के मामले में उसमें बहुत लाभ है।
हम्म।
कभी-कभी प्राकृतिक मार के दौरान जो फूल फ्लावर फल में कन्वर्ट होने वाला है तो वो फ्लावर कन्वर्ट नहीं हो पाता, और अगर ये कवरिंग के अंदर पूरे फूल जो फूल निकल कर आते हैं वो फूल फल में कन्वर्ट होते हैं और उसका पूरा बेनिफिट हम लोग ले रहे हैं।
अच्छा, अब तक आपने ये टनल के माध्यम से कौन-कौन सी अ, फसलें या खेती की है?
अभी तक हमने भिंडी इसमें ये ऑफ सीजन में उगाया है, और दूसरा टिंडा इस समय ले रहे हैं जो ऑफ सीजन ये इस समय माना जा रहा है, और आने वाले अब वाटरमेलन है वो उसको करेंगे, और खीरा इसमें करेंगे हम।
हम्म। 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 हम्म।
जी।
अच्छा, जैसे ये पौधा रोपते हो आप टनल पद्धति से पूरा वो करते हो, तो कितने दिनों के अंदर अ, आपको फसल की पैदावार मिलने लगती है?
सभी फसल की ये अलग अलग टाइम रहता है। जैसे भिंडी जो है चालीस दिन में शुरू होती है, इसी के अंदर हम इस बार हाइब्रिड टमाटर यहाँ पर लगा रहे हैं, जो गर्मियों के सीज़न में यहाँ पर टमाटर नहीं होता। लगभग टमाटर का जो हब है हमारा shivpuri, तो ये लगभग मार्च और फरवरी इसका लास्ट रहता है, लेकिन इस बार अपन टमाटर लगाया है उसमें मई तक टमाटर देने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
एक अलग बीज जो है उसमें लगभग सत्तर दिन में हार्वेस्टिंग शुरू हो जाएगी, उसे हमें लगभग एक महीने हो चुका लगाए हुए, और आने वाले लगभग चालीस से पैंतालीस दिन में टमाटर शुरू होने वाला है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो हम उसको मई तक लास्ट और मई और जून तक टमाटर देने वाले हैं।
और वो कितने महीने तक दे, देते रहेंगे इस तरीके से?
वो लगभग मई और जून तक टमाटर चलेगा और तीन महीने की उसमें हार्वेस्टिंग रहेगी।
हम्म।
उस तीन महीने में बहुत अच्छा प्रॉफिट देने वाला है।
हम्म। अच्छा लागत और मुनाफे की बात करें तो कि, कितनी उस टमाटर में लागत?